हेलो एवरिवान मैं हूँ स्वाती और आप सभी का स्वागते स्वातिस फैमली कीचन में आज हम सूजी से ढोकला बनाएंगे तो यहापे मैंने एक कब बारिक वाली सूजी ली है और उसी कब से एक कब दही लिया है दही थोड़ा सा खटा हो तो और भी अच्छा है इसमें दो चमच के करीब हम ओईल डालेंगे और एक चमच के करीब चीनी इसमें ओईल जरू डालिए ओईल से क्या होता है हमारा डोकला मॉइस्ट रहता है उसी चमच से एक चमच हापे मैंने चीनी डालिए और इन सब को हम अच्छे से मिला लेंगे अगर आपके पास बारिक वाली सूजी नहीं है तो आप मोटी सूजी को मिक्सर में पीस लीजिए और फिर यूस कीजिए दिखिए यहाँ पे मैंने इन सब चीजों को मिला लिया है अच्छे सा है सूजी से डोकला बनाना बहुत है आसान है इसे आप सुबह की नास्ता में या बच्चों की टीफिन में भी दे सकते हैं 20-25 मिनिट में आपका डोकला बनके तयार होगा तो दीखिए इन सब को मैंने अच्छे से मिला लिया है अब हम इसमें एक से देर चमच के करीब नामक डालेंगे यह छोटी वाली चमच है और इसको मिला लेंगे मुझे अब यह गाड़ा लग रहा है थोड़ा तो इसमें मैं 2-3 चमच के करीब पानी और डालूगी क्योंकि इसको हमें रखना है 10 मिनिट के लिए तो सूजी पानी भी पीता है तो उसमें थोड़ा सा पानी डाल रही हुँमे इसको भी अच्छे से मिला लेंगे इसमे पानी एगदम से नढाले हैं थोड़ा थोड़े डाली क्या होता है कभी-कभी दही भी पतला होता है तो उससे भी एक्जिस हो जाता है तो इसे 10 मिनिट के लिए रख देंगे आप 10 मिन हो गये हैं इसे हमें इडली की कंस्ट्रंसि जैसा रखना है सूजी ने पूरा पानी पी लिया है। इसमें और में 2-3 चमचकी कट पानी ढलूंगे। और इसको आँच्छे से मिलाना है। इसमें अगर आप कुछ आप चाहे तो हरी मेर्ज और अधर क्यप पेस्ट भी डाल सकती है। नहीं तो ऐसे प्लेन ही बना सकते हैं देखिए इसके कंसेस्टनसी देखिए या अब हम इसमें एक और चीज डालेंगे जिससे हमारा डोकला फुला फुला बनेगा तो यहाँ पे मैंने इनो डाला है पूरा एक पैकेट डाल दिया है इसमें एक चमज के करीब पानी डालेंग देखिए कैसे फुला फुला बैटर बन गया है अब हम केक टेन को ग्रीस कर लेंगे और से कोई ज़रूरी नहीं कि आप केक टेन ही लीजिए कोई भी स्टील की बरतर या थाली भी ले सकते हैं कैसे न वहां फोटो निखलने के लिए अच्छा दिखता है अब केक टेन में औ अज में डोकला आपको कड़ाई में बना के दिखा रही हो थे इसलिए मैंने कड़ाई में पानी डाला है उसमें स्टैंड रख दिये उसमें डोकले का बैटर हमारा है और देखिए 20 मिनिट के लिए रख दिया था 20 मिनिट हो गए अब चेक करेंगे यह भाप से पूरा धु का बनाएंगे तड़के के लिए मेंने चार से पाच चमच के करीब ऑईल लिया है उसमें एक चमच राई डाली है और चार से पाच ऐसे हरी मिर्च दोकला भी धंडा हो गया हमारा अब हम इसको साइड से निकाल लेंगे पटापट धोकला निकल जाता है कोई दिक्कत नहीं आती देखी कितने आसाने से धोकला निकल गया और जाली देखी आप इस पर कितने जाली दार धोकला बन गया है हमारा वाव देखी यह देखने से पता लग रहा है कि धोकला कितना आच्छा बना हुआ है फुला फुला अब हम इसको पीस में कट कर लेंगे, आप आपने पसंद से इसको कट कर सकती है, जितने पीस चाहे उतने, इस डोकले पर हमें स्जिगर शिरप नहीं डालना है, हम बैसन के डोकले पर स्पीजर शिरप डालते हैं, इस पर नहीं, क्यूंकि जादा गिला गिला हो गया, आप हम इसमें तटका डालेंगे, इस तड़के में आप कड़ी पत्ता भी डाल सकते हैं कड़ी पत्ते का टेस्ट भी अच्छे आता है रोकले में देखिए कितना फुला फुला रोकला यहां पे बन के तयार है तो आपको रोकले के रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताएए और अगर अच्छी लगी हो तो रेसिपी को ज्यादा चादर लाइक और शेयर कीजिए और मेरे चैनल का ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए